हार्ट ब्लॉकेज होने से संबंधित समस्याएं आजकल आम होती जा रही है, जिसके लिए अक्सर हार्ट के मरीजों को बाईपास सर्जरी या एंजियोप्लास्टी करानी पड़ती है, जो काफी महंगी होती है। लेकिन इसके अलावा भी एक ऐसी थेरेपी है जिसके जरिए इस शारीरिक समस्या का निदान किया जा सकता है। ये थेरेपी है EECP। इस EECP थेरेपी से हार्ट के मरीजों का सफलतापूर्वक इलाज कई वर्षों से करते आ रहे हैं डॉक्टर प्रदीप पाटिल। वर्तमान के इस दौर में तनाव और आहार परिवर्तन के कारण दिल का दौरा अर्थात हार्ट अटैक के मामले बढ़ते जा रहे हैं। हार्ट अटैक की समस्या उत्पन्न होने पर डॉक्टर तुरंत एंजियोग्राफी, एंजियोप्लास्टी और आखिरी उपाय के तौर पर बाईपास सर्जरी की सलाह देते हैं। हालांकि अभी भी इस बीमारी से पूरी तरह मुक्त होने की गारंटी कोई नहीं देता है। यदि आपकी उम्र ज्यादा है या आपको अन्य बीमारियां हैं तो सर्जरी जोखिम भरी मानी जाती है। इन सभी समस्याओं के आसान, सरल और प्राकृतिक उपचार के रूप में ईसीजी उपचार सबसे अच्छा विकल्प माना जाता है। nagpur के त्रिमूर्ति नगर स्थित डॉ. प्रदीप पाटिल इनके श्री स्वामी समर्थ अस्पताल में EECP ट्रीटमेंट का कोर्स पूरा करने के बाद रोगी को किसी भी प्रकार की सर्जरी की आवश्यकता नहीं होती है। मरीज का इलाज पूरी तरह से प्राकृतिक तरीके से वेदना रहित किया जाता है। आपको बता दें कि डॉ. प्रदीप पाटिल 21 वर्षों से चिकित्सा क्षेत्र में काम कर रहे हैं। उनके इलाज से सैकड़ों से ज्यादा मरीजों की बाईपास सर्जरी होने से बच गई है। श्री स्वामी समर्थ हॉस्पिटल में nagpur और आसपास के परिसर से ही नहीं बल्कि पूरे देश भर से मरीज अपना इलाज करवाने आते हैं। इस श्रृंखला में खास बातचीत की है डॉ. प्रदीप पाटिल इनसे।
बदलती दिनचर्या के कारण आजकल हम देख रहे हैं कि हार्ट ब्लॉकेजेस जो है बहुत बढ़ते हैं, बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं और ये यंगस्टर में भी बहुत इसका प्रमाण बढ़ चुका है। और हम सबको पता है कि nagpur शहर के सुप्रसिद्ध श्री स्वामी समर्थ अस्पताल के द्वारा यहाँ पर बिना कोई सर्जरी के, आ, हार्ट का जो ब्लॉकेजेस है या हार्ट की, आ, ट्रीटमेंट जो EECP थेरेपी के द्वारा की जाती है। हमने इससे पहले भी हमारे यहाँ एपिसोड में जाना है कि ये थेरेपी क्या है, किस तरह से काम करती है। यहाँ पे बहुत पेशेंट आते हैं, लेकिन अब पूरे इंडिया से, मतलब देश भर से यहाँ पर जो है, आ, पेशेंट आने लगे हैं और इनके बारे में हम जानेंगे कि किस तरह से यहाँ, कहाँ कहाँ से यहाँ पेशेंट आ रहे हैं और क्या ये थेरेपी जो है सीरियस पेशेंट में भी काम करती है। क्या बताओगे सर? बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार। आज हम बात करेंगे कि एक ज्ञानेश्वर डोंगरे करके पेशेंट है जो अमरावती से आए हुए आए थे। तो उनका ऐसा था कि 2019 में अ, पहले महीने में उन्होंने एंजियोग्राफी किया था। उस वक्त में उनके करीबन सात ब्लॉकेजेस थे जो मेन वेसल में थे, एलएडी में थे, एलसीएक्स में और आरसीए में थे। तो इन नसों में सात ब्लॉकेजेस होने की वजह से उनका तबीयत ज़्यादा सीरियस था और उनको तुरंत बाईपास करने की सलाह दी गई थी। ऐसे कंडीशन में जब उनको यहाँ के बारे में पता चला तो यहाँ आए वो, हम लोगों ने उनका इलाज किया। 35 दिन का मैंने चेक करने के बाद में उनको 35 दिन का EECP का कोर्स करवाया। उसके बाद में हम लोग नस में से सलाइन लगाते हैं जिसके द्वारा ब्लॉकेजेस को कम किया जाता है, वो मशीन का सलाइन का ट्रीटमेंट भी इनको किया गया। इसके बाद में छः करीबन पाँच महीने के अंदर फिर से एंजियोग्राफी की गई, तो उसमें पता चला कि अभी सिर्फ तीन ही ब्लॉकेज बचे हुए हैं। और आज वो पेशेंट जब हमारे पास में आया था तब उसका सांस फूल रही थी, दम लग रहा था, छाती में दर्द हो रहा था, और अभी जब वो यहाँ से गया तब उसको कोई भी किस्म का तकलीफ़ नहीं था और उसके बाद में वो अपने नॉर्मल रूटीन वर्क में लग गया था। उसके एक बेचारे की किराने की दुकान थी और वो आटा चक्की थी। तो ऐसे गरीब पेशेंट का जब उसको इतना ज़्यादा बजट दिया था और ये कम पैसे में और बिल्कुल बिना ऑपरेशन के हो गया, तो आज वो बहुत खुश है।
हम देख रहे हैं कि यहाँ जो पेशेंट आते हैं, कई बार ऐसा होता है कि वो पहले आते हैं एंजियो प्लास्टी या एंजियोग्राफी से पहले, लेकिन क्या ऐसे मरीज़ भी ट्रीटमेंट ले सकते हैं जिनकी सर्जरी हो चुकी है लेकिन फिर भी उनमें ब्लॉकेज आ गए हैं और EECP थेरेपी वो ले रहे हैं और अभी फिट हो रहे हैं?
मैम, ऐसा होता है कि जिन लोगों को एंजियोग्राफी बताई गई वे पेशेंट, जिनका एंजियोप्लास्टी बताई गई वो पेशेंट, इसके अलावा जिनको बाईपास बताया गया वो पेशेंट, इसके अलावा जिनको एंजियोप्लास्टी के बाद भी तकलीफ़ हो और जिनको बाईपास के बाद भी तकलीफ़ हो, और जिन पेशेंट्स में एंजियोप्लास्टी या बाईपास नहीं हो सकता है, ऐसे सभी पेशेंट्स में ये मशीन की ट्रीटमेंट EECP कार्यरत करती है, कार्य करती है।
हमने अभी देखा कि आपके यहाँ एकदम सीरियस पेशेंट आया था जिनका बीपी बहुत ही हाई हो चुका था, लेकिन आपने ट्रीटमेंट EECP थेरेपी के द्वारा उन्हें स्टेबल करके जो है अभी डिस्चार्ज दिया है। उसके बारे में बताइए, किस तरह से उनकी मतलब क्या कंडीशन थी?
मैडम, इनको हम लोगों ने EECP नहीं दिया था। इनका ऐसा हुआ था कि इनका बीपी शूट हो गया था 220 और 130 पे आ गया था। तो ऐसे केस में ये लोग इमरजेंसी में आते हैं। तो पहले हम लोगों ने उनको स्टेबल किया, उसके बाद में अभी उनका बीपी वगैरह हम लोगों ने कंट्रोल किया, उसके बाद में अभी उनको डिस्चार्ज कर दिया। अब हम उनको दो दिन बाद में हम लोग EECP का ट्रीटमेंट देंगे।
आ, हमें ये बताइए कि हम EECP के बारे में हम अभी देख रहे हैं कि लोगों में काफ़ी जागरूकता आ गई है, काफ़ी पेशेंट आपके यहाँ भी आने लगे हैं। सर्जरी बहुत से लोग रहते हैं कि जिन्हें सर्जरी नहीं चाहिए रहती है और EECP से वो पूरा मतलब जो है रिलीफ लेना चाहते हैं। तो यहाँ पर जो पेशेंट आ रहे हैं कहाँ कहाँ से आ रहे हैं? मतलब हम हमें पहले पता था कि nagpur और nagpur के आसपास के परिसर से लोग यहाँ आते थे, मरीज़ यहाँ आते थे, अब कहाँ कहाँ से पेशेंट आ रहे हैं?
मैडम, अभी जो है एक पेशेंट अहमदनगर से आए हुए हैं, शिरडी के पास से। आज उनको रहते हुए करीबन 12 दिन हो गए, वो हमारे यहाँ उपचार कर रहे हैं। इसके अलावा एक पेशेंट है बुल्ढाना लोनार से आए हुए हैं, वो भी यहीं पे उनको एडमिट किया हुआ है और यहीं पे रह के इलाज कर रहे हैं। इसके पूर्व में जिनको हमने डिस्चार्ज किया वो दिल्ली से आई हुई थी, दिल्ली से आए हुए थे एक पेशेंट जो बस ड्राइवर थे, उनको भी ब्लॉकेजेस थे, उनका भी इलाज हमारे यहाँ पे सफलतापूर्वक किया गया। और एक पेशेंट और याद आ रही है मेरे को, वो बिहार से आई थी, और एमपी से सिवनी वगैरह से तो आते ही है। तो इस प्रकार सभी तरफ से आ रहे हैं पेशेंट।
बिल्कुल, हम देख रहे हैं कि आ, हाल ही में बहुत सी ऐसी घटनाएं हो रही है कि जिसमें यंगस्टर या छोटे बच्चों की हार्ट अटैक से मृत्यु हो रही है। तो हम देख रहे हैं कि जिस तरह से सभी को पता है आजकल लोग जो है अवेयर हो गए हैं अपने हेल्थ को लेके, फिर भी कहीं ना कहीं आ, जो है हम देखते हैं कि अटैक जो है या ब्लॉकेजेस है ये बहुत बढ़ रहे हैं। तो इसके लिए भी क्या आप सुझाव देना चाहोगे और EECP थेरेपी किस तरह से काम करेगी, क्या बताओगे?
आजकल का जो हम लोग जनरेशन देखते हैं और आजकल का जो माहौल देखते हैं, इसके अंदर में होता ये है कि सब कंपटीशन का ज़माना हो गया है और यंगस्टर जो है वो अपने ओवर टाइम और ज़्यादा काम करते हैं, कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा काम करना चाहते हैं। इसके अलावा हाई गोल्स, हाई अचीवमेंट्स, तो ये सब जो है ना ये स्ट्रेसफुल लाइफ के लिए इंड्यूस करता है। तो हम मैं लोगों को यही सजेस्ट करूँगा कि अपने ज़िंदगी से तान तनाव निकाल दीजिए, स्ट्रेस कम कर दीजिए और प्रॉपर स्लीप लीजिए। इसके अलावा मैं ये बोलना चाहूँगा कि जंक फूड अवॉइड कीजिए और हम लोगों ने नशा पानी से दूर रहना चाहिए। सिगरेट, बीड़ी, तंबाकू, दारू, मटन, ये सब जो है प्राइमरी कॉज रहते हैं जो ब्लॉकेज को बढ़ाते हैं।
बिल्कुल, तो ब्लॉकेज से पहले या कभी ऐसा लगता है कि हमारा हार्ट स्वस्थ रहना चाहिए, तंदुरुस्त रहना चाहिए, तो क्या EECP थेरेपी ले सकते हैं?
हाँ मैडम, अगर हम लोग रिस्क फैक्टर्स में आते हैं, अबाउ फोर्टी आते हैं, उसके बाद में अगर ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है या हाइपरटेंसिव पेशेंट है, इसके अलावा डायबिटीज़ के पेशेंट है तो और कोलेस्ट्रॉल हमारा बढ़ा हुआ है, तो ये सब रिस्क फैक्टर्स आते हैं। और ऊपर से हेरिडिटरी अगर फैक्टर है, घर में माँ पिताजी या भाई बहन को हार्ट अटैक आया हुआ हो, तो ऐसे लोगों ने ये ट्रीटमेंट करना ही चाहिए। बिकॉज कहा गया है कि prevention is always better than cure. तो हम गड्ढे में पड़े और फिर बाद में लोग हमें बचाए, उससे अच्छा तो हम गड्ढे से बाजू से निकल के हमारी ज़िंदगी अपनी सुखरूप करें, खुशहाल करें।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने EECP थेरेपी के बारे में इतनी अच्छी जानकारी दी और जिस तरह से किस तरह से ये कार्य करता है ये बताया। और यहाँ पर जो पेशेंट आते हैं वो कहाँ कहाँ से आ रहे हैं ये हमें पता है, क्योंकि उन्हें रिलीफ मिल रहा है। पूरे देश भर से यहाँ पेशेंट आने लगे हैं। आप भी अगर बिना सर्जरी का हार्ट का जो इलाज करना चाहते हैं तो आप ज़रूर श्री स्वामी समर्थ अस्पताल एक बार आइए, हॉस्पिटल आइए और यहाँ जो है EECP थेरेपी के आप भी यहाँ पर करवाइए और इससे जो है आ, बिना सर्जरी के आप हार्ट का ब्लॉकेजेस है वो आप कम कर सकते हैं या पूरा ही कुछ दिनों में वो निकल जाता है। और यहाँ पे कई पेशेंट जो है ऐसे ही रिकवर हो गए हैं जिनकी एंजियोप्लास्टी या एंजियोग्राफी हुई है, वो यहाँ आए हैं और वो रिकवर होके यहाँ से गए हैं। बहुत बहुत धन्यवाद सर। आज के इस एपिसोड में रुकते यही। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ मैं क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.